नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज का छोटा सा मतलब मतलब बात छोटा है, मतलब सब्जेक्ट बहुत बड़ा है, ठीक है। तो आज हम लोग देखेंगे व्हाट इज़ राउटिंग, ठीक है। बहुत सारा लोग हम लोग को क्वेश्चन किया सर राउटिंग के बारे में थोड़ा कुछ ट्यूटोरियल दे दीजिए। पहले भी हम बहुत सारा ट्यूटोरियल राउटिंग के बारे में दिए हैं, मगर उतना एकदम कम्प्लीटली राउटिंग के ऊपर कोई एकदम स्पेशलाइज राउटिंग जो होता है ना, उसका बारे में कुछ वीडियो अभी तक नहीं दिया है। तो इसीलिए ये वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो आप लोग थोड़ा सा देखिए और एकदम टू द पॉइंट हम आप लोगों को बोलेंगे राउटिंग किसको बोलता है, ठीक है। जैसे कि राउटिंग बहुत सारा सब्जेक्ट में होता है, राउटिंग नेटवर्किंग में होता है, राउटिंग आप लोग मतलब हम लोग जो साउंड के बारे में होता है इसका अंदर राउटिंग होता है। आ, तो राउटिंग एक ब्रॉड सेंस है। जैसे कि अगर हम लोग बोलना चाहते हैं ये A point to B point, ठीक है, बी पॉइंट, तो इसका अंदर स्ट्रेट ए से बी अगर आप लोग चला जाओगे तो इसके अंदर कोई राउटिंग नहीं है, एकदम straight forward A to B आप लोग चला जा रहा हो, ठीक। अगर सी मिडिल में आ जाएगा, नहीं तो डी आ जाएगा, नहीं तो ई आ जाएगा, तो ऐसा करके अगर हम लोग जाएंगे तो अगर हम लोगों को बी तक जाना है तो पहले ए टू सी आएगा, उसके बाद सी टू डी जाएगा, उसके बाद डी टू ई जाएगा, ई टू बी जाएगा। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं जैसे कि फर्स्ट राउटिंग, इसके बाद सेकंड राउटिंग, इसके बाद थर्ड राउटिंग, उसके बाद आउटपुट, ठीक है। ये है एक एक स्टेप राउटिंग का। तो हम लोग अगर साउंड का आ, मतलब कोई डो में अगर देखना चाहते हैं, कोई भी कोई भी डो में आप लोग ये इसको आप लोगों को मिल सकते हैं, ठीक है। तो ऑडियो के लिए हम बोल रहे हैं, तो जैसे कि ये वाला एक ऑडियो है, इसको इसको अगर हम लोग आ, अगर अगर हम लोग इसको थोड़ा सा दूसरा कोई बस में भेजना चाहते हैं तो, तो ए टू बी का अंदर जितना सारा पॉइंट्स है तो इसको हम लोग एक एक करके बास बोलते हैं। जैसे कि bus one, bus two, bus three, ठीक है। ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो इधर से आएगा, इधर से जाएगा, इधर से ज... ये भी हो सकता है आ, जैसे कि ये पहले ए का पास आ रहा है, ए टू इधर आ रहा है, इसके बाद इधर जा रहा है, इसके बाद इधर जा रहा है, इसके बाद इधर जा रहा है, ये भी हो सकता है। तो ये हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे कैसे, ठीक है। प्रैक्टिकल होना चाहिए, सब कुछ का एक प्रैक्टिकल होना चाहिए। तो जैसे कि आ, हम लोग जब कोई काम करते हैं तो हम आ, पहले जो ट्यूटोरियल दिए हैं, मतलब कल का जो ट्यूटोरियल था उसमें हम बोला है नॉर्मली एक कंपोजिशन करते करने के लिए, एक सॉन्ग Production करने के लिए आ, बहुत सारा music म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का ज़रूरत रखता है। जैसे कि ये हो सकता है लाइव मैनुअल इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, नहीं तो कोई आप लोग वीएसटी भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर वीएसटी यूज़ कर रहे हो, नहीं तो कोई ऑडियो सैंपल यूज़ कर रहे हो, तो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट जब एक साथ Recording हो जाता है उस, उसका एक हम लोग ग्रुप बना लेते हैं। जैसे कि आ, एक ड्रम का ग्रुप हो गया, एक मेलोडी का ग्रुप हो गया, एक परकशन का ग्रुप हो गया, तो ये अलग अलग करके ग्रुप होता है। तो ये जो ग्रुप जी हम लोग लिख दे रहे हैं तो इसको हम लोग बोलेंगे ग्रुप ट्रैक, ठीक है। तो एक ग्रुप ट्रैक के अंदर मल्टीपल ऑडियो ट्रैक रह सकते हैं एक ग्रुप ट्रैक के अंदर। तो ग्रुप ट्रैक हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर हम लोग इसको कोई भी ग्रुप में डालेंगे, जैसे कि ये वाला जो ऑडियो है इसका हम लोग आउटपुट इधर देख रहा है, जो जो राउटिंग का मेन जगह है, जैसे कि ये देखिए राउटिंग बोल कर दिखा हुआ दिखा रहा है इधर ये वाला राउटिंग। तो इसको ये क्या बोल रहा है, इनपुट में बोल रहा है लेफ्ट स्टूडियो लेफ्ट और आउटपुट में स्टूडियो आउट, मतलब ये डायरेक्टली स्टूडियो आउट में चला जा रहा है, कोई ट्रैक घूम के नहीं जा रहा है, ठीक है, डायरेक्टली स्टूडियो आउट पर चला जा रहा है। अगर हम लोग इसको एक ग्रुप ट्रैक में डालेंगे, जैसे कि इसको राइट क्लिक करेंगे, एक ग्रुप ट्रैक अगर हम लोग ले दो दो मतलब ये इसको सिलेक्ट करके भी हम लोग ग्रुप ट्रैक में डाल सकते हैं। जैसे कि ये वाला ये वाला इसको राइट क्लिक करके कंट्रोल प्रेस करके अगर राइट क्लिक करेंगे तो इसको हम लोग इधर से भी हम लोग डाल सकते हैं, पर नहीं इसमें इधर से होगा नहीं शायद, ठीक है। हम लोग एक इसको इधर से देखते हैं, इधर से भी ग्रुप ट्रैक का ऑप्शन दिया हुआ नहीं है नॉर्मली, हम थोड़ा सा दूसरा सोच रहा था, ठीक है। चलिए हम लोग एक ट्रैक क्रिएट कर लेते हैं, ऐड ग्रुप ट्रैक, और यहाँ add add group track to selected channel, ये वाला जो चैनल सिलेक्ट किया है इसको ऐड ग्रुप ट्रैक में डाल दिया है। ये चैनल हम लोग स्टीरियो करेंगे और इसको ऐड करेंगे। तो अभी देखिए राउटिंग थोड़ा चेंज हो गया है। इसमें अगर जाएंगे तो ये स्टीरियो का जगह पर ग्रुप वन आ गया, समझ गया। अगर इस ये अगर म्यूट रहेगा तो ये नहीं बजेगा, ठीक है, और ये अगर म्यूट नहीं रहेगा तो ये बजेगा, बज रहा है। तो अभी क्या हो गया, हम लोग जो पिक्चर ड्रॉ कर रहा था, जैसे कि ए और बी, बी अगर हम लोगों का आउटपुट है, मिडिल में सी आ गया, ठीक है। अभी इसका अंदर आ रहा है, इधर जा रहा है, मतलब that is called group one, ये ग्रुप ट्रैक बन गया इसके अंदर। और दूसरा जगह से भी हम लोग देख सकते हैं, अगर हम लोग mixer में जाएंगे, एफ थ्री प्रेस करके अगर जाएंगे तो देखिए ये वाला जो ऑडियो वन है इसका इसका राउटिंग में अगर हम लोग जाएंगे तो ये ग्रुप में जा रहा है, मतलब ये ऑडियो इसके अंदर आ रहा है।
इस इधर से उधर जा रहा है। और अगर हम लोग ई बटन को प्रेस करके ऑडियो वन को खोलेंगे तो इधर जो एक बटन है, ये बटन को अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो हम लोगों को मिल जाएगा। जैसे कि ये वाला ऑडियो किधर जा रहा है ना, ग्रुप वन में जा रहा है और ग्रुप वन से स्टूडियो जा रहा है, ठीक है। ऐसा ऐसा हो रहा है। इसको थोड़ा सा हम आ, इसको ऑफ ऑफ कर दिया है। इसको थोड़ा सा अगर अगर हम लोग चाहे तो इसको ऑन भी कर सकते हैं। तो ये देखिए ऑटोमेटिकली ऑन हो गया। नॉर्मली ये ऑडियो ट्रैक इधर, मतलब जब ऑडियो चलेगा तीनों जगह पे मिलेगा। अभी ग्रुप ट्रैक का अगर हम लोग ये ये वाला ग्रुप ट्रैक, इसको अगर ई बटन को प्रेस करके अगर राइट क्लिक करके अगर हम लोग ऐड effects चैनल करेंगे, मान लीजिए हम एक रिवर्ब डालना चाहते हैं तो हम एक रिवर्ब दे दिया है। तो रिवर्ब डालने के बाद ये वाला जब हम लोग ऐड करेंगे तो इसका और एक बास ऐड हो गया, मतलब ग्रुप के अंदर ऐड हो गया, ठीक है। तो अभी क्या है, ये जो इसका जो राउटिंग टेबल है, इसका राउटिंग टेबल में अगर हम लोग जाएंगे तो effects चैनल में अगर जाएंगे तो ये स्टूडियो आउट में जा रहा है, मतलब ये effects चैनल स्टूडियो आउट में जा रहा है, मगर ग्रुप ट्रैक होके जा रहा है, इसका अंदर से होके जा रहा है, हो गया। दूसरा एक पॉइंट है, जैसे कि ये वाला ग्रुप में हम लोग रिवर्ब लगाया है, ठीक है, और एक ग्रुप दे रहा है, और एक ग्रुप हम लोग ऐड कर रहे हैं, ऐड ग्रुप ट्रैक कर रहे हैं। तो ये वाला ग्रुप टू जो है, ग्रुप टू जो हम लोग दिया है स्टूडियो आउट है, देखिए स्टूडियो आउट डायरेक्टली जा रहा है। तो इसको अगर हम लोग ग्रुप टू से आउट करेंगे तो ये ग्रुप टू से आउट हो जाएगा। तो नॉर्मली हम बोलना यही चाहते हैं, जैसे कि अगर हम लोग ऑडियो चैनल को कोई भी ग्रुप में डालना चाहते हैं तो ग्रुप में चला जाएगा, सिंपल वे से ग्रुप में चला जाएगा। तो ग्रुप के अंदर से कोई भी इफेक्ट अगर लगाएंगे तो वो इफेक्ट चलेगा, मतलब उसका साथ इफेक्ट होके ही आउटपुट निकलेगा। अगर हम लोग प्ले करेंगे तो इधर से देखिए सभी में प्ले हो रहा है, सभी में जा रहा है, मगर इसका अंदर जो ड्राइंग हुआ है तो ये ड्राइंग हम थोड़ा सा ड्रॉ करने का कोशिश करते हैं। जैसे कि ये वाला जो है ऑडियो वन ए वन हम लिख रहे हैं, अभी ये अभी एक ग्रुप में जा रहा है जिसको हम लोग जी वन बोल सकते हैं, नहीं तो कोई भी स्ट्रिंग्स वन ऐसा भी बोल सकते हैं। और ये वाला जो है इसका अंदर जो आउटपुट है ये एक effects चैनल से जुड़ा हुआ है, दैट इज रिवर्ब, ठीक है। मतलब ये जब इसका अंदर आएगा तो इधर से इधर जाएगा, ठीक है। अभी ये ग्रुप ट्रैक जो हो रहा है ये डायरेक्टली स्टूडियो आउट हो रहा है, इधर जा रहा है, और ये भी effects भी डायरेक्टली स्टूडियो आउट हो रहा है। तो हम लोगों को लग रहा है क्या ना, रिवर्ब का साथ पूरा जा रहा है क्योंकि ग्रुप का अंदर है। अगर ग्रुप म्यूट रहेगा, ये अगर म्यूट हो जाएगा तो सब बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो राउटिंग है ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स राउटिंग है। जैसे कि इसके अंदर ये आएगा, उसका अंदर आ, ये वाला ये वाला आ गया, उसका अंदर ये वाला डायरेक्टली ये भी जा रहा है, ये भी जा रहा है, ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो किस लिए बोल रहे हैं हम, जैसे कि अगर हम लोग mixer में जाए, mixer में जाके अगर हम लोग देखेंगे राउटिंग का टेबल देखेंगे, तो राउटिंग अगर हम लोग खोलेंगे, देखिए ये वाला है ग्रुप वन में जा रहा है, ठीक है, ग्रुप टू डायरेक्टली स्टूडियो में जा रहा है, डायरेक्टली स्टूडियो। और देखिए ये वाला ये वाला जो है इफेक्ट्स चैनल जो है ग्रुप टू से जा रहा है। ये अगर हम लोग चाहे तो ग्रुप वन भी कर सकते हैं। जैसे कि राउटिंग का अंदर जाके हम लोग इसको ग्रुप टू नहीं, ये डायरेक्टली ग्रुप टू का अंदर चला गया, क्योंकि ये अभी ग्रुप वन से ग्रुप टू से निकालना पड़ेगा, तब वो ये वाला अगर निकलना पड़ेगा तभी ये चेंज होगा। तो ग्रुप टू का साथ इफेक्ट्स चैनल जा रहा है और ऑडियो का साथ ग्रुप वन जा रहा है। तो ड्राइंग क्या हो रहा हो रहा है, देखिए ये वाला ऑडियो दो ग्रुप है, इसके अंदर एक जी वन है और ये जी टू है। अभी ऑडियो जो जा रहा है इसका साथ इधर होके आउटपुट में जा रहा है, ये आउटपुट है, ओके। और इसका साथ इफेक्ट्स चैनल जुड़ा हुआ है, इफेक्ट्स चैनल जुड़ा हुआ है, मतलब इसका साथ ऐड करके और एक बास हो गया, मतलब इधर दो बास हो गया। अभी ये डायरेक्टली इसका अंदर जा रहा है, ठीक है। तो मतलब क्या है, ये ग्रुप टू के अंदर ओनली रिवर्ब ही है, रिवर्ब जा रहा है आउटपुट में, और इधर जो मेन ऑडियो है, मेन ऑडियो ऐसा जा रहा है। तो जब हम लोग सुन रहे हैं तब ये fx भी सुन रहा है और इधर जो ऑडियो ग्रुप होके आ रहा है ये भी सुन रहे हैं। और इसका साथ साथ और एक पॉइंट भी है, और एक पॉइंट भी है, क्या है, हम लोग जो fx चैनल लिया है, ये जो ग्रुप वन में है, ये देखिए fx चैनल इधर भी लगाया है हम लोग, ये वाला fx चैनल इधर भी लगाया है। तो ग्रुप वन का अंदर fx चैनल है, मगर fx चैनल निकल रहा है ग्रुप टू से। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इतना कॉम्प्लेक्स हम नहीं करेंगे, इसको थोड़ा सा हटा देते हैं, नहीं तो ये वाला जो ड्राइंग हम पहले थोड़ी देर पहले जो किया था वो वाला ड्राइंग इसका साथ ऐसा हो रहा है, जैसे कि ये वाला ऑडियो है, ये ग्रुप वन है, जी वन है, ये इसका अंदर fx चैनल है, fx है, ठीक है, ये निकल रहा है, ये fx सेंड में है, ठीक है, सेंड में है, ये निकल रहा है, ये जो fx चैनल निकल रहा है ग्रुप टू से, मतलब ये जो ओनली fx चैनल निकल रहा है जी टू से, और जी टू ऐसा करके दोनों एक साथ मीट कर रहा है आउटपुट चैनल में।
समझ गया क्या हम बोलना चाहते हैं। तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स राउटिंग है, जैसे कि ये ऑडियो जी वन का प्लस पहले आ रहा है, जी वन का साथ सेंड चैनल में इफेक्ट्स चैनल जुड़ा हुआ है, सेंड में इफेक्ट्स चैनल जुड़ा हुआ है, जो इफेक्ट्स चैनल जी टू से निकल रहा है, ठीक है, तो ये भी आउटपुट हो रहा है, ये भी आउटपुट हो रहा है। तो ये है एक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स राउटिंग। सिंपल राउटिंग अगर हम लोग बोले, जैसे कि ये वाला इफेक्ट्स चैनल को हम लोग हटा देते हैं, इसको थोड़ा सा नो बस कर देते हैं, और इसको भी हम लोग डिलीट कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, रिमूव, और इसका जो ग्रुप टू है इसको भी रिमूव कर देते हैं, और इधर ऐड इफेक्ट्स चैनल इसको भी रिमूव कर देते हैं। अभी देखिए कोई कुछ नहीं है, मतलब इसका जस्ट ओनली ये जो मेन आउटपुट जो है ये ग्रुप होके जा रहा है, मतलब ग्रुप वन होके जा रहा है। अगर हम लोग डायरेक्टली इसका अंदर इंसर्ट में कोई इफेक्ट लगाएंगे, जैसे कि हम एक रिवर्ब लगा रहे हैं, ठीक है, एकदम सिंपल सा एक रिवर्ब जिसका लेवल थोड़ा कम कर देंगे, उतना ज़्यादा लेवल हम लोग नहीं रहेंगे कि मिक्स का परसेंटेज हम लोग थर्टी, थर्टी फोर, थर्टी, थर्टी थ्री इस टाइप का कुछ रखेंगे। तो अभी देखिए मिल रहा है, रिवर्ब मिल रहा है, सिंपल। ये जो हम लोग राउटिंग किया है ये राउटिंग बहुत ही सिंपल है। इसको हम लोग थोड़ा सा देख, देख रहे हैं, जैसे कि नंबर ए, ये जो ऑडियो है इधर ग्रुप में आ रहा है, ग्रुप का अंदर आ रहा है, जी वन में आ रहा है, और जी वन का साथ इंसर्ट में जुड़ा हुआ है एफएक्स चैनल, एफएक्स चैनल जो डायरेक्टली जुड़ा हुआ है, कोई सेंड में नहीं है, और ये दोनों मतलब इसका साथ जुड़ा हुआ है, तो ये आउटपुट हो रहा है। सिंपल सा राउटिंग, कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है इसके अंदर, एकदम सिंपल राउटिंग है। ग्रुप लेने का फ़ायदा ही ऐसा है, जैसे कि जितना सारे, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, जैसे कि अगर लॉजिक में जाओगे तो लॉजिक में आप लोगों को बास मिलेगा, बासेस मिलेगा, प्रो टूल्स में जाओगे तो बासेस मिलेगा, आ, और दूसरा कोई डॉ में दूसरा टाइप का हो सकता है, मगर cubase बोलो और Nuendo में बोलो, इसमें ग्रुप का हिसाब से बास हम लोग जो बोलते हैं वो ग्रुप वन हिसाब से चलता है। और उसका साथ साथ हम लोग जो effects चैनल बोलते हैं, तो पर्टिकुलरली effects चैनल अगर हम लोग लेखें, लेंगे ओनली फॉर सेंड पर्पस, तो वो भी एक बांस है, ठीक है, दोनों ही बांस है। जब हम लोग सेंड ले रहे हैं तब हम लोगों को डिसाइड करना है जो वो पर्टिकुलर जो सेंड है कौन सा ग्रुप से निकलेगा, ये हम लोगों को सिलेक्ट करना है। जैसे कि अगर हम कोई effects चैनल इधर डालें, add effects channel, selected channel बोल रहा था, add effects channel just only effects track, एक ले रहा है, ले लिया, तो ये effects चैनल का आउटपुट देखिए किधर से जा रहा है, स्टीरियो आउट हो रहा है, तो इसको हम लोग ग्रुप वन से भी कर सकते हैं। अगर ग्रुप वन से करेंगे तो क्या होगा ना, ग्रुप वन से तब इंसर्ट का कोई ज़रूरत नहीं है, तब इसका कोई ज़रूरत नहीं, फिर भी आप लोगों को रिवर्ब मिलेगा।
हाँ एक मिनट, इसको आउटपुट में देना पड़ेगा। अभी सेंड चैनल लिया है, इसको थोड़ा सा ये वाला देना पड़ेगा। देखिए रिवर्ब आ रहा है। तो दोनों ट्रैक ही ऑडियो वन और जो effects वन, दोनों ट्रैक ही ग्रुप वन से निकल रहा है, ठीक है। तो ये मेन बात है हम लोगों का। अगर ये हम लोग म्यूट करेंगे तो कोई भी सब एक साथ म्यूट हो जा रहा है, देखिए, ठीक है। इसका साथ साथ और भी एक छोटा सा पॉइंट हम लोग बोल दे रहे हैं, जैसे बहुत सारे लोग ऐसा भी हमको बोला है, जैसे सर हम लोग कोई भी एक को सिलेक्ट कर रहे हैं तो दोनों एक साथ सिलेक्ट, जैसे कि इसको हम लोग अगर अलग अलग डिवाइडेड कर देंगे तो किसी भी कारण से अगर हम लोग इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल जी प्रेस कर देंगे तो ये ग्रुप हो गया। कंट्रोल जी अगर प्रेस करेंगे तो बहुत सारा ट्रैक, बहुत सारा ट्रैक का साउंड लेके भी हम लोग कंट्रोल जी कर सकते हैं। जैसे कि मल्टीपल ट्रैक है, दस चैनल का, दस चैनल है, दस चैनल में छोटा मोटा छोटा मोटा बहुत सारा छोटा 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 ऑडियो सैम्पल्स है, उसके अंदर कोई भी सैंपल के साथ कोई भी सैंपल हम लोग ग्रुप बना सकते हैं। जब भी हम लोग ग्रुप बनाएंगे तब इधर ऊपर में एक छोटा सा आइकन आ जाएगा, जो आइकन इधर एक ग्रुप का आइकन है। अगर हम लोग इसको किसी भी तरीके से इसको थोड़ा सा चेंज करें तो एक साथ ही चेंज होगा, ठीक है, एक साथ ही चेंज होगा। फिर हम लोग इसको अलग करने के लिए क्या करना पड़ेगा ना, पूरा को सिलेक्ट करना पड़ेगा, फिर आ, इसको कंट्रोल जी मारना पड़ेगा, तब ये सॉरी ग्रुप ग्रुप को अनग्रुप करना पड़ेगा। अगर हम लोग इसको सिलेक्ट करके राइट क्लिक भी कर सकते हैं, इधर हम लोगों को मिलेगा अन अनग्रुप का ऑप्शन मिलेगा, आ, नहीं इधर नहीं मिल रहा है, देख लेते हैं। अनग्रुप, हाँ ungroup, control U, control G से ग्रुप होता है, कंट्रोल यू से अनग्रुप होता है। तो अभी अनग्रुप हो गया, अभी इसको आप लोग इंडिविजुअल मूव करवा सकते हो, ठीक है। ऐसा चीज़ ये भी होता है जैसे कि कोई भी मल्टीपल ट्रैक आप लोग ले लिया है, आ, और भी ट्रैक बहुत सारा ले लिया है, चार पांच ट्रैक ले लिया है, तो इतना सारा ट्रैक हो गया है। अगर किसी भी कारण से अगर हम लोग सभी को सिलेक्ट करके, नहीं तो मान लीजिए दोनों को सिलेक्ट कर दिया, ऑडियो थ्री ऑडियो फोर सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद अगर हम लोग लिंक कर देंगे, volume, pan, EQ, dynamics, insert, जितना सारा है सभी को अगर लिंक कर देंगे तो ये लिंक वन का अंदर चला गया, मतलब ये दोनों ट्रैक सेम हो गया। अगर हम लोग इसका अंदर कोई भी एक का अंदर कुछ लेंगे तो दूसरा का अंदर हो जाएगा। जैसे कि इसका अंदर इंसर्ट में अगर कोई एनालाइजर लगाएंगे तो ये वाला एनालाइजर दोनों में ही हो जाएगा, मतलब एक ट्रैक में लेके दोनों ट्रैक में हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इसका भी अगर हम लोग थोड़ा सा इसको EQ को उठाए तो इसका भी आप लोगों को EQ का ऑप्शन मिले, मतलब EQ ऑटोमेटिकली आप लोग को दिखने मिलेगा।
जैसे कि ये उड़ गया है क्योंकि ये अभी लिंक में है और लिंक के अंदर क्या क्या है, जितना सारा ऑप्शन दिया था सब ऑप्शन लिंक के अंदर है। रिकॉर्ड एनेबल, सिलेक्शन एक ही साथ रिकॉर्ड हो जाएगा, एक ही साथ राउटिंग होगा, एक ही साथ ऑटोमेशन होगा, एक ही साथ म्यूट होगा, एक ही साथ इंसर्ट होगा, सेंड होगा, डायनेमिक EQ, पैन, वॉल्यूम सब कुछ एक ही साथ होगा। यूज वीसीए फेडर अगर हम लोग करेंगे तो वीसीए फेडर जिसका पास है, वीसीए कंट्रोलर जिसका पास है, हार्डवेयर एक मिलता है, तो हम इसके ऊपर एक ट्यूटोरियल दे देंगे। जो एक वीसीए आप लोग अगर ले लोगे तो उसमें छोटा सा पर्टिकुलरली हार्डवेयर से आप लोग सब कुछ कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि हेडरूम कंट्रोल कर सकते हो, जैसे आप लोग कोई म्यूजिशियन को बोल सकते हो, उसमें भी आ, मतलब टॉक बैक का ऑप्शन दिया हुआ है, वो भी कर सकते हो। हम फिजिकली दिखाएंगे कभी भी, स्टूडियो में जाके दिखाएंगे जब VCA, what is VCA controller क्या होता है, और वीसीए कंट्रोलर के अंदर क्या क्या आप लोगों को मिलेगा और किस टाइप का बेनिफिट किस लिए हम लोग लेंगे। हमको लगता है mixer नहीं लेने से, मतलब mixer नहीं लेके वीसीए कंट्रोलर ले, ले लेंगे तो बहुत काम का चीज़ है, तो उसका ऊपर का कोई भी दिन अगर होगा तो हम ट्यूटोरियल दे देंगे। तो ये था आज का राउटिंग का ट्यूटोरियल। तो सिंपल वे से आप लोग थोड़ा सा सोच के कोई कोई भी राउटिंग करना, जैसे कि राउटिंग अगर करना ही है पहले देखना है किसका साथ क्या जुड़ा हुआ है। अगर किसी का ट्रैक आप लोग बना रहे हो, किसी का ट्रैक आप लोग मिक्सिंग कर रहे हो, तो वो भी आप लोगों को देख लेना है, जैसे कि किसका साथ को, कौन सा साउंड का साथ कौन सा साउंड साउंड राउटिंग होकर बैठा है, ये भी पहले देख लेना है। उसके बाद अगर ठीक है, अगर बहुत सारा लोग ऐसा करते हैं तो बहुत सारे लोग मिक्सिंग भी करते हैं। हम लोग जब मिक्सिंग करते हैं तब हम लोग बोल देते हैं जैसे कि एकदम प्लेन वेब फाइल हम लोगों को भेज दो, इंडिविजुअल ट्रैक का जो वेब फाइल है उसको भेज भेज दो without any effect, without any automation, without any others equalising को कोई भी, तो हम लोगों को भेज देने के लिए बोल देता है। अगर किसी ने प्रोजेक्ट भेजा है तो प्रोजेक्ट में मिक्सिंग करने के लिए भेजा है, पहले आप लोगों को देख लेना पड़ेगा जैसे आ, किसका साथ क्या राउटिंग होकर बैठा है, उसके बाद उसको हटा के अपना हिसाब से मैनुअली करना है। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. आप लोग देखो और इसका बारे में थोड़ा सा हमको कमेंट करो, जैसे कैसा लगा है अभी राउट राउटिंग का जो ट्यूटोरियल दिया है, आप लोग मतलब ठीक से समझ पाया कि नहीं पाया। उसके बाद फिर भी एक पूरा ट्रैक लेके हम लोग राउटिंग करेंगे और सब कुछ कर देने का बाद हम लोग सुनेंगे, क्योंकि पहले ही हम लोग सुन लेते हैं, पहले हम लोग पैनिंग वैनिंग कर दिया है, सुनने से पहले ही पैनिंग कर दिया है, जैसे कि हाई हेट देखा है, ठीक है इसको लेफ्ट कर लेफ्ट कर दो, अच्छा ओपन ओपन है क्लोज है, ठीक है पहले इसको ओपन को लेफ्ट में डाल दो, क्लोज को थोड़ा सा राइट में डाल दो। पहले सुनना है उसके बाद करना है। ये हम लोगों का सबसे बड़ा मिस्टेक होता है, हम लोग सुनते नहीं है पहले, तो पहले सुन लेना है, उसके बाद प्लानिंग करना है, जैसे कैसे हम लोग इसको राउटिंग को करें और कैसे इसको पर्टिकुलरली कोई भी अगर रिकॉर्डिस्ट मिक्सिंग कर रहा है, कोई भी मिक्सिंग इंजीनियर अगर मिक्सिंग कर रहा है तो उसका कुछ तो स्टैम्प होना चाहिए, जैसे कि हाँ लोगों को पता लग जाएगा जैसे कि इसका मिक्सिंग है, इसीलिए इस टाइप का सुनने में लग रहा है, इसमें कुछ effects भी है, कुछ थोड़ा सा आ, ऐसा कुछ जगह है जो जगह पर आ, सोचने का जगह, जैसे कि ये ऐसा टाइप का इफेक्ट बनाया कैसे, ये भी आ, सोचने का एक चीज़ है। तो वैसे ही आ, गलती मत करना, जैसे कि कोई भी ट्रैक का अगर मिक्सिंग करना है पहले सुनना है, उसके बाद प्लानिंग करना है, उसके बाद जो हम बोल रहे हैं वो करके एक बार देखो, अगर फ़ायदा होगा तो इस टाइप का ही कराओ, कोई दिक्कत नहीं है। जो नया है हमारा चैनल में हम रिक्वेस्ट करेंगे please subscribe my channel, share the video link. Thank you, thank you दोस्तों, thank you for video watching this video.